So welcome guys, welcome back. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं active directory के इंटरव्यू के सीरीज के अंदर जो हमने सीरीज को स्टार्ट किया हुआ था उसके बारे में। तो आज के इस, इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा what is domain. So domain क्या है? It's a logical grouping of network resources. तो डोमेन क्या है आपका? एक लॉजिकल ग्रुप होता है जो कि कलेक्शंस होता है आपके रिसोर्सेज का, like including users, computers and other objects like printer, share folders, ये सारे क्या ऑब्जेक्ट्स हैं। तो इसी का कलेक्शंस को हम लोग क्या बोलते हैं? डोमेन बोलते हैं। What is a forest? Forest is a collection of one और मोर डोमेन। समझते हैं इसको एक एग्जांपल से। Active directory में जब हम डोमेन की बात करते हैं तो डोमेन को रिप्रेजेंट किया जाता है एक ट्रायंगल के शेप में। तो ये मेरा एक X Y Z A B C dot com क्या क्या एक डोमेन है, और आप देख सकते हैं कि A B C dot com के अंदर दो अंडर सब डोमेन्स हैं, India dot A B C dot com और U S dot A B C dot com. तो यहां पे क्या है, एक से ज्यादा डोमेन्स हैं, तो इसको हम लोग बोलेंगे फॉरेस्ट। इसी तरीके से राइट साइड में भी मेरे पास एक X Y Z dot com का डोमेन है जिसके अंदर दो अंडर सब डोमेन है, Delhi dot X Y Z dot com and Mumbai dot X Y Z dot com, और इसको हम लोग बोलेंगे फॉरेस्ट। और आप इसको अब ये जो आप देख रहे हो, ये जो डोमेन, ये जो आपके मेन X Y Z dot com के दो डिफरेंट डोमेन्स हैं, इनके अंदर दो सब डोमेन्स हैं, दिल्ली डॉट कॉम और मुंबई डॉट कॉम। इनको हम एक्चुअल में बोलते हैं हम लोग डोमेन ट्री। और collections of your multiple domain is called a forest. By default two different forest can not be communicate with each other. कहने का मतलब है कि अगर मेरे India dot A B C dot com के अंदर कोई एक यूजर है और Mumbai dot X Y Z dot com के अंदर मेरे पास कोई शेयर फोल्डर है, बाय डिफॉल्ट ये यूजर कभी भी इस डेटा को एक्सेस नहीं कर सकता क्योंकि दो डिफरेंट फॉरेस्ट हैं। तो अगर मुझे दो डिफरेंट फॉरेस्ट के बीच में अगर इस तरह की चीजें अलाउ करनी है तो मुझे दो डिफरेंट फॉरेस्ट के बीच में मुझे क्या बिल्डअप करना पड़ेगा? ट्रस्ट बिल्डअप करना पड़ेगा। और इसके बाद अगर आप इन दोनों डोमेन के बीच में ट्रस्ट बिल्डअप कर देते हो, अभी ट्रस्ट क्या होता है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो जब आप ट्रस्ट बिल्डअप कर देते हो तो इसका मतलब है कि ये कहलाएगा आपका डोमेन फॉरेस्ट। डोमेन फॉरेस्ट मतलब कलेक्शन ऑफ मल्टीपल डोमेन्स। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कि डोमेन क्या होता है, फॉरेस्ट क्या होता है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज उसको लाइक कीजिए। अगर आपको कुछ नई वीडियोस की रिक्वायरमेंट है या कुछ ऐसी चीज के बारे में आप जानना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, तो मैं उसके रिलेटेड आपको वीडियो बनाऊंगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और क्वेश्चंस लेके आऊंगा। तब तक के लिए bye bye and take care.